दोस्तों मैं जितिंदर टेकफॉर्म से बोड़ रहा हूँ दोस्तों ये है मॉबी स्टार एक्सक्यू डूल स्मार्टफॉन और दोस्तों इस फोन की शेश्टा ये है कि इसमें आपको डूल सेलफी कैमरा मिलेगा और बहुत ही पाउरफुल दोस्तों इसमें डूल फ्रंट कै दोस्तों है जिनको एक अच्छा सेलफी वाला कैमरा चाहिए और वो जो जो लोग ज्यादा पैसे नहीं खर्च सकते हैं क्योंकि इसकी कीमत दोस्तों रखी गई है सिर्फ 7,999 रुपे यानि कि 8,000 रुपीज में दोस्तों आपको बहुत ही अच्छा ये फोन मिल जाएगा द आपे दोस्तों मेरी शहत प्रिविएस वीडियो भी देखी होगी जो इसकी दोस्तों बैक कवर है यह आप देख वा रहे हैं कि यह अलमूनियम का है लेकिन ऊपर टॉप पे और नीचे यह प्लास्टिक का पैक दिया गया है प्लास्टिक बैंड दिये गए हैं और दोस्तों जातक और डिजाइन की बात करें राइट एंड साइट पे दोस्तों पावर बटन है डूल हाइब्रिट सिम स्लॉट है इसमें अब एक माइक माइक्रोस्तिक कार्ट एक सिम या दो सिम लगा सकते हैं और नीचे दोस्तों यह और यह जो यूस्बी चारजिंग पोर्ट दी ग है और उपर 3.5 एम का हैट जैक है और लेफ एंड साइट पे दोस्तों आपको वाल्यूम लॉकल मिलेंगे तो दोस्तों यह तो हुए इसकी डिजाइन की पाथ और जो दोस्तों इसमें जो नेविगेशन कीज है वो डिस्प्ले के नीचे दी गए है और यह लेकिन इसमें आ खाएन की आजकाल जो आ रहे हैं अपको फूल व्यू डिस्प्ले है लेकिन आपको फिर भी जो इसका डिस्प्ले है दोस्तों वह बहुत बढ़िया है सारे पांच इंच का फुल एच्छिल डिस्प्ले है 1080 by 1920 pixels इसकी दोस्तो resolution है display की viewing angles भी अच्छे हैं और आपको दोस्तो यह जो अगर आप sunlight visibility भी इसकी बहुत अच्छी है और दोस्तो जा तक बात करें protection की तो इसमें आशी dragon trail 2.5D glass cover दिया गया है तो दोस्तो यह तो बात हुई इसके display की अब बात कर लेते हैं दोस्तो इसके और features क दोस्तो इस phone को चलाता है octa-core snapdragon का 430 processor जिसकी speed है 1.4GHz और यह Adreno 505 GPU के साथ आता है और दोस्तो इसमें आपको 3GB RAM plus 32GB of internal storage मिलेगी और जिसको की आप 128GB तक extend कर सकते हैं वाया micro SD card लेकिन इसमें जोस्तो जो एक जो चीज मेरे को पसंद नहीं आए कि इसमें जो आपको android version है वो पराना मिलेगा android nugget का 7.10 इसके उपर mobi star का अपना version है version 3.0 लेकिन फिर भी आपको इसमें कोई इतनी कोई बहुत बड़ा issue नहीं है और जहां तक दोस्तों बात करें इसके performance की तो यह जो octa-core processor है हाला कि है तो यह पराना इतना powerful नहीं है फिर भी आप अगर आप मेडिय maker user है तो आप अच्छा काम कर सकते हैं multitasking अच्छी है ज्यादा एप आप नहीं कोल सकते हैं 10 से 12 अगर में मुल्टी टास्किंग बहुत अच्छी तरह कर सकते हैं लेकिन अगर आप ज्यादा multitasking चाहते हैं तो इसमें आपको थोड़ा सा यह फिर आपको तोड़ी से में दिक् कि अगर अब हैवी गेमिंग इसमें दोस्तों फिर आपको इस फोन एफ़न लोड़ासा में आपको दिकत आ सकती है तो यह तो बात हो दोस्तों किसे फॉबसरDas की लेकिन एक जो इसमें सबसे इसमें movies बगारा भी देखे हैं तो मेरे कोई दिक्कत नहीं आई है और इसकी दोस्तों जो बैटरी है वो 3000 mAh की बैटरी है और अगर आप heavy user भी है phone के तब भी आपका असानी से आपका 8 से 9 गंटे तक काम निकाल देगी यह भी दोस्तों इसका बहुत बड़ा plus feature है लेकिन fast charging न performance के बारे में जातक मैं बात करूं अगर आप इस पर अपनी website देखना चाते हैं आप अपने content स्ट्रीम करना चाते हैं आप videos देखना चाते हैं YouTube चैनल को देखना चाते हैं email account को आप उस पर assess करना चाते हैं social media platform पर जाना चाते हैं तो इसमें आपको कोई दिक्कत आने वाली हैं यह क्योंकि यह मेरी observation है और यह मैंने इस phone में experience करके यह बाते मैं आप से share कर रहा हूं जहां तक बात करें दोस्तों इसके camera की जैसा कि मैंने बताया कि इसमें दोस्तों आपको जो फ्रंट का camera है दोस्तों जो इसका जो इसकी यूएसपी है वह थर्टी मेगा पिक्सल का वह सेंसंग का sensor लगा हूँ है उसमें f2.0 का इसमें aperture है और और जो secondary जो फ्रंट कैमरा है वह है एट मेगा पिक्सल का विद ओमनी ओमनी विजन सेंसर और f2.2 का aperture है 120 डिग्री सुपर वाइड व्यू एंगल है इसमें तो अगर आप इसमें बहुत अच्छी आप इसमें ग्रूप सेलफी भी निकाल सकते हैं और आपको दोस्तों इसमें और भी कई तक बात करें दोस्तों इसके रियर कैमरा की तो इसमें दोस्तों जो रियर कैमरा है वो 13 मेगा पिक्सल का है विद एफ 2.0 अपर्चर और डूल टोन LED फ्लैश है इसमें और फेस डिटेक्शन आट फोकस के साथ आता है और इसमें भी आपको दोस्तों कही फीचर्स मिलेंगे जैसा कि इसमें आपको HDR का फीचर है नाइट मोड है प्रोफेशनल मोड है दोस्तों नाइट मोड इसका बहुत बढ़िया काम करता है और मैंने दोस्तों इसमें कुछ इमिजिस भी निकाले है फ्रंट कैमरा से और रियर कैमरा से तो मैं तो दोस्तों काफी इंप्रेस्ट एक पा रहे हैं यह दोस्तों यह जो इसका नाइट मोड से दोस्तों मैंने उसके में इमइज ista क्लिक की यह यहोट काफी आए आएं एक यह आए खीर के गए है और यह दोस्तों नर्मल कैमिघा से खीची गई है और यह दोस्तों कितनी इमजा की आई images आती हैं आपको पूरी depth मिलेगी और brightness भी पूरी मिलेगी और इस रेंज में दोस्तों 8,000 रुपीज की रेंज में ये कैमरा बहुत ही अच्छी तरह परफॉर्म करता है और ये price को खूब justify करता है जहां तक दोस्तों overall analysis की बात करें तो ये phone दोस्तों थोड़ा सा broad है जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसकी broadness वोड़ी सी ज्यादा है अगर आपको पढ़ने में हलका सा थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है लेकिन कोई बाकी ये phone बहुत स्लीक है आप इसको इसली single hand से operate कर सकते हैं कोई आपको दिक्कत नहीं आएगी और जा तक दोस्तों बात करें इसके प्राइस की तो प्राइस इसका दोस्तों बहुत एट्रेक्टिव है एट थाउजन रुपीज है एट थाउजन रुपीज में दोस्तों आपको साड़े पांच इंच की फुल एच्टी डिस्प्लेय मिल रहा है हालाग यह इसका दोस्तों जो इसके दो कैमरा है फ्रंट कैमरा है 13 मेगा पिक्सल और एट मेगा पिक्सल यह काफी दोस्तों अट्रेक्टिव फीचर है और अगर आप एक अच्छा सेलफी फोन लेठा चाहते है आपका बजट स्रक्स समार트 फॉन लें पहले कि फोन नहीं लेना चाहते अगर आप सेल्फी के बहुत शोकीन है तो आप इस फोन को definitely consider कर सकते हैं और दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आप मेरे वीडियो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप मेरा ब्लॉग भी पढ़ सकते हैं जिसका नाम है techwarm.com थैंक यू वेरी मच दोस्तों और बाए